आज हम पढ़ेंगे क्लास टेन से इमेज फॉर्मेशन रूल, यानी आज हम देखेंगे कि कॉनकेव का भी इमेज अगर बनता है कॉनकेव मिरर में तो कैसे इमेज बनता है और उसका रूल क्या होता है। आज सिर्फ हम रूल जानेंगे। अगर आपको लगता है कि आगे हम इमेज फॉर्मेशन भी सीखें तो आप कमेंट में कमेंट कीजिएगा, मैं फिर अगला वीडियो लेकर आऊँगा इमेज फॉर्मेशन कॉनकेव का भी और कॉन्वेक्स का भी। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि कॉनकेव में इमेज जैसे ही बनता है तो वह किस रूल को फॉलो करता है, यानी कि वो रूल आखिर में होता क्या है। वैसे रूल को आज हम पढ़ेंगे, जानेंगे। तो वो अगर रूल हम सीख जाते हैं तो इमेज फॉर्मेशन बहुत आसान है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अगर हम रूल बनाना जान गए, यानी कि रे डायग्राम हम सीख गए कि आखिर में रूल क्या फॉलो करता है, तो आसानी से हम इमेज फॉर्मेशन भी बना लेंगे। तो सबसे पहले हम कॉनकेव का देखेंगे। कॉनकेव में रूल फर्स्ट है, ये कॉनकेव, इसमें क्या है, ये प्रिंसिपल एक्सिस, ये मिरर एम एम डैश, ये फोकस और ये सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये पोल। फर्स्ट रूल है कि अगर कोई भी रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आए, अगर कोई भी रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आए तो आफ्टर रिफ्लेक्शन के बाद वह फोकस से निकल जाएगा। इस रूल को आप याद रखिएगा कि कोई भी रे अगर प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आता है, कहां से आएगा, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, तो आफ्टर रिफ्लेक्शन के बाद कहां से वो इंटरसेक्ट करता हुआ निकलेगा, फोकस से निकलेगा। सेकेंड रूल देखते हैं, ये कॉनकेव मिरर, ये फोकस और ये centre of curvature. Second rule है कि अगर कोई भी रे रे अगर कोई भी रे सेंटर ऑफ कर्वेचर से आता है, ये स्ट्रेट होगा, कोई भी रे सेंटर ऑफ कर्वेचर से आता है तो आफ्टर रिफ्लेक्शन के बाद back to return same path. अगर कोई भी रे सेंटर ऑफ कर्वेचर पे आएगा तो जैसे ही रिफ्लेक्ट करेगा तो back to return same path हो जाएगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यहां पे परपेंडिकुलर बनता है, यहां पे परपेंडिकुलर बनता है और जैसे ही परपेंडिकुलर हो जाएगा, यानी कोई भी मिरर पे अगर रे परपेंडिकुलर हो जाए तो उस स्थिति में क्या होता है कि रे बैकवर्ड हो जाता है सेम पाथ पे। तो सेम कंडीशन यहां भी है सी पे कि अगर कोई भी रे सेंटर ऑफ कर्वेचर से होकर आए तो आफ्टर रिफ्लेक्शन के बाद बैक टू रिटर्न होगा। कोई क्वेश्चन पूछ सकता है वाई, तो रीजन है because angles is 90 degree, angle is 90 degree. यहां पे मिरर और रे के बीच का जो एंगल है वो कितना का होता है, 90 का होता है।
रूल थर्ड देखेंगे। रूल नंबर थर्ड, अगर कोई भी रे फोकस पे आता है, अगर कोई भी रे फोकस को इंटरसेक्ट करता हुआ मिरर पे आता है तो आफ्टर रिफ्लेक्शन के बाद प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल चला जाएगा। इसको याद रखिएगा थर्ड रूल, यानी कि फर्स्ट का ही अपोजिट है थर्ड, यानी कोई भी फोकस से आएगा तो यहां से रिफ्लेक्ट करेगा और प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल निकल जाएगा। अब रूल नंबर फोर देखेंगे। रूल नंबर फोर, कोई भी रे पोल पे आए तो सेम एंगल से क्या होगा, रिफ्लेक्ट करेगा। यहां पे रिफ्लेक्शन का सेकेंड रूल फॉलो किया जाता है, यानी कोई भी अगर रे पोल पे आता है, कहां पे इंसिडेंट होगा, पोल पे अगर आएगा तो आफ्टर रिफ्लेक्शन के बाद सेम एंगल से क्या होगा, वो रिफ्लेक्ट कर जाएगा। ये फोर्थ रूल है, इसको आपको याद रखना होगा। अगर यहाँ पे 30 डिग्री एंगल है तो यहाँ भी क्या होगा, 30 डिग्री एंगल होगा। अब देखेंगे convex mirror का, इसमें इमेज जब बनेगा तो किस रूल को फॉलो करेगा ये हम देखेंगे। तो रूल नंबर फर्स्ट है, ये convex mirror, ये पोल, ये फोकस और ये सी। इसका फोकस क्या होता है, वर्चुअल होता है, तो बिहाइंड द होगा, बिहाइंड द मिरर, और इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर भी कहाँ होगा, बिहाइंड द मिरर होगा। तो इसमें क्या होगा कि अगर कोई भी रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आए तो आफ्टर रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन के बाद, आफ्टर रिफ्लेक्शन के बाद डाइवर्ज कर जाएगा, आफ्टर रिफ्लेक्शन के बाद डाइवर्ज कर जाएगा, लेकिन इसको हम कहाँ से मिलाएंगे, फोकस से मिलाएंगे। यानी कोई भी रे अगर प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आता है तो आफ्टर रिफ्लेक्शन के बाद डाइवर्ज करेगा, लेकिन वह कहां से मिलता हुआ प्रतीत होगा, यानी appears to meet on focus, यानी वह फोकस पे मिलेगा। Second rule, rule number two, ये था रूल नंबर फर्स्ट।
देखिए अगर कोई भी रे सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ बढ़ रहा हो, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर, कोई भी रे सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ बढ़ रहा हो तो back to return same path हो जाएगा। यानी कोई भी अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ बढ़ेगा तो back to return same path after reflection. लेकिन इसमें वर्चुअल इमेज फॉर्म होता है तो इसको कहां से हम मिला देंगे, यानी इसको हम सी से ज्वाइन कर देंगे। यानी इस तरह से हम कह सकते हैं कि अगर कोई भी रे सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ आता है तो back to return same path होगा, लेकिन उसको कहां से ज्वाइन करेंगे हम, सी से, यानी सेंटर ऑफ कर्वेचर से। रूल नंबर थर्ड है, ये प्रिंसिपल एक्सिस एक्स वाई, ये भी एक्स वाई एक्स वाई। अगर कोई भी रे फोकस की तरफ आता है, फोकस की तरफ, तो आफ्टर रिफ्लेक्शन के बाद प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगा। कोई भी रे अगर फोकस पे आएगा तो आफ्टर रिफ्लेक्शन के बाद कहां होगा, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल। लेकिन इसमें वर्चुअल इमेज फॉर्म होता है तो इसको कहां से मिला देंगे, फोकस से मिला देंगे। यानी कि थर्ड रूल है कि अगर कोई भी रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, कोई भी रे अगर फोकस को इंटरसेक्ट करेगा, यानी फोकस को इंटरसेक्ट नहीं टारगेट करेगा कि फोकस की तरफ आए, तो वह आफ्टर रिफ्लेक्शन के बाद प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगा, लेकिन उसको कहां से मिलाएंगे हम, फोकस से मिलाएंगे। ये रूल नंबर थर्ड है। रूल फोर, इसको शॉर्ट में बनाते हैं, एक्स वाई और ये है सी और ये है एफ। अगर कोई भी रे पोल पे आता है तो आफ्टर रिफ्लेक्शन के बाद सेम एंगल से रिफ्लेक्ट हो जाएगा। यह है रे डायग्राम। अगर कोई भी रे कहां आएगा, पोल पे, तो आफ्टर रिफ्लेक्शन के बाद सेम एंगल से क्या होगा, रिफ्लेक्ट हो जाएगा। इस तरह से आपके ये फोर रूल हुए जो इमेज फॉर्मेशन में काम आएंगे। तो कॉन्वेक्स में ये फोर रूल और कॉन्केव का भी फोर रूल।
इस तरह से अगर हम देखें तो कॉन्वेक्स का जो भी इमेज फॉर्मेशन होता है वह वर्चुअल इमेज बनेगा, यानी टोटल कॉन्वेक्स में क्या इमेज बनेगा, वर्चुअल बनेगा। अगर वहीं हम बात करें, इसमें वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज बनता है। अगर वहीं कॉन्केव मिरर की बात करें तो उसमें टोटल यानी कि फाइव केस होंगे जिसमें टोटल रियल इन्वर्टेड बनता है, लेकिन एक केसेस होगा, एक केस होगा यानी वन केस होगा जिसमें क्या होगा, वर्चुअल इमेज फॉर्म होगा। तो अगर आपको चाहिए कि हमको इमेज फॉर्मेशन भी पढ़ना है, या convex mirror का हो या कॉन्केव मिरर का हो, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए कि convex mirror का पढ़ना है या कॉन्केव मिरर का, या दोनों का पढ़ना है, तो मैं दोनों वीडियो बना दूंगा। और फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में।